नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर jharkhandparateacheraaklanpariksha की तैयारी को लेकर के। तो बताते चले इस चैनल पर यहां पर jharkhandparateacheraaklanpariksha के 1000 से ज़्यादा वीडियो और 1000 से ज़्यादा नोट्स बन करके तैयार हो चुके हैं, जिसको आप यहां पर देख सकते हैं। आपकी परीक्षा भी बहुत नज़दीक है, तो आप यहां पर हमारे लिए संपूर्ण तैयारी के लिए 501 रुपये और केवल नोट्स पीडीएफ वीडियो देखने के लिए यहाँ पर दो सौ इक्यावन रुपये में हमारे साथ जुड़ सकते हैं आप। आपको हम बताते चले आज से हमने आपके लिए यहाँ पर सुपर ट्रिक का भी ऑफर कर दिया है। तो आज हम आपके लिए यहाँ पर टॉप 100 ट्रिक्स लेकर के आएंगे, जिसमें ट्रिक 1 होगा, ठीक है। आज हम टॉप 100 ट्रिक्स लेकर के आपके लिए आ रहे हैं। तो इस तरह से टॉप 100 ट्रिक्स आपको देखना होगा, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अभी के अभी यहाँ पर 501 रुपये देकर के जुड़ जाइएगा, जिससे कि आपको ट्रिक्स का भी सारा नोट्स और पीडीएफ जाते रहे। तो संपूर्ण तैयारी के लिए 501 रुपये और ऐसे आप दो सौ इक्यावन रुपये देकर के हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो टॉप 100 ट्रिक्स पढ़ने के लिए हो जाइए तैयार और aaklanpariksha में 101% सफलता आपको मिलने वाली है। आप चैनल से जुड़ करके यहाँ पर पढ़ते रहेंगे तो सारे एनसीईआरटी का नोट्स, पीडीएफ, जैक पाठ्यक्रम, जैक मॉडल पर आधारित प्रश्न और टॉप 100 नहीं 1000 ट्रिक पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अभी के जुड़े। चलिए हम आप लोगों के लिए आज ट्रिक 1, तो आज से हमने आप लोगों के लिए यहाँ पर jharkhandparateacheraaklanpariksha में आग लगा देने वाली ट्रिक को लेकर के आए हुए हैं। तो इस तरह से 100 ट्रिक हम आपको देंगे, 1000 ट्रिक भी देंगे। आप हमारे साथ जुड़े हुए रहिएगा और इस ट्रिक को केवल आप पढ़ लीजिएगा तो aaklanpariksha में आग लगा दीजिएगा, एकदम पास करके ही आइएगा। तो टॉप 100 ट्रिक पढ़ने के लिए हमारे साथ आप रेडी हो जाइए, हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए। और यहाँ पर देखिएगा टॉप 100 ट्रिक का आज पहला ट्रिक जा रहा है, वो आपको 1001 बार आया हुआ प्रश्न है। और आप लोग अगर कहीं एग्जाम में गए होंगे तो 1001 बार ही प्रश्न की गलती करके आए होंगे, लेकिन आज यदि आप हमारे साथ पढ़ लेते हैं तो अब एक को बार गलती नहीं होगा, समझ गए। तो आप अभी के अभी जुड़ जाइएगा और यहाँ पर देख लीजिएगा सारे ट्रिक को। तो डेली हम आपके लिए एक ट्रिक लेकर के आ रहे हैं। तो चलिए आज हम यहाँ पर पढ़ेंगे चंद्र ग्रहण। आप लोग देखते होंगे चंद्र ग्रहण से बहुत ज़्यादा प्रश्न रहता है, चंद्र ग्रहण से बहुत ज़्यादा प्रश्न रहता है और आप उसको गलत करके आते हैं। तो आइए चंद्र ग्रहण का क्या कुछ ट्रिक है उसको हम लोग देखते हैं। तो आप याद रखिएगा, सेम घर में देखे हैं कि नहीं देखे हैं? देखे हैं ना। तो हम लोग कहते हैं सेम चब ब, सेम चब ब, तो सेम चाभ, उहे पर याद रखिएगा, ठीक है। सेम क्या बोले, सेम चाभ, ठीक है। अब देखिएगा सेम चाभ का मतलब क्या है, इस सारी बातों को हम बताएंगे। यही आज आपका ट्रिक है सेम। क्या ट्रिक है आपका? सेम। सेम का फिगर भी हमने बना दिया है, जो अभी के सीजन में तो आप देख रहे होंगे सेम बहुत ही बाजार में मिलता है। तो इसी सेम पर याद रखिएगा, ये इससे 4 से 5 प्रश्न आप यहाँ से बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं सेम से क्या है और क्या प्रश्न आया हुआ था। तो देखिए प्रश्न आता है, ये आपको हम दिखा रहे हैं, प्रश्न आता है कि चंद्र ग्रहण कब लगता है, चंद्र ग्रहण कब लगता है, ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है कि चंद्र ग्रहण कब लगता है। इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ऑप्शन है कि जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाता है, जब पृथ्वी सूर्य और जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है, या जब चंद्रमा और सूर्य के बीच पृथ्वी आ जाती है, या उपयुक्त सभी। क्या होगा इसका आंसर? ठीक है, तो अब इसमें आपको डाउट न रहे, इसके लिए आप सिर्फ इस ट्रिक को एक बार देख लीजिएगा और पढ़ लीजिएगा, तो आपको चंद्र ग्रहण से कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा तो आप यहाँ पर सेम खाली याद रखिएगा, ठीक है। और सेम, और ये भी याद रखना है कि सेम चंद्र ग्रहण का है या सूर्य ग्रहण का, तो वो आप केवल सेम से ही आपको पता चल जाएगा कि चंद्रमा का ही होगा। काहे होगा वो हम आपको बता दे रहे हैं। देखिए सेम देखते हैं ना और चंद्रमा देखते हैं, तो चंद्रमा आधा दिखाई पड़ता है कि नहीं पड़ता है? पड़ता है ना, आधा आधा दिखाई पड़ता है ना। तो देखिएगा आधा जब दिखाई पड़ेगा तो ओकर आकार सेमे तरी हो जाता है। ओकर आकार कैसन हो जाता है, देखिए यहाँ सेम तरी होता है ना। तो एकदम सेम जैसी दिमाग में आएगा ना, तो आपके दिमाग में यह बात आएगा कि सेम आधा टाइप के होता है और आधा जो ये दिखता है अर्ध चांद, वो अर्ध चांद वो चंद्रमा है, चंद्रमा है, ठीक है। तो सेम का आकार कैसा, चंद्रमा के जैसा, यह होता है ना। तो अब देखिए यहाँ पर क्लियर हो गया कि सेम जो होगा वो चंद्रमा के आकार होगा। और ऐसो हम लिख दिए हैं, देखो सेम का लिखे आप लोग को, सेम चाब, तो सेम और च का मतलब यहाँ पर चंद्रमा याद रखेगा, ठीक है। कभी कभी हो सके कि आपको न याद रहे, खाली सेम ही याद रहे, तो सेम याद रहे तो फिगर पर एकदम चल जाइएगा, फिगर पर सेम, ठीक है। और सेम बनाइएगा एकदम फिगर बनाइएगा ऐसे, देखिए ऐसे रहता है, सेम रहता है कि ना रहता है। तो इसका कौन आकार है, ये अर्धचंद्र है, तो अर्धचंद्र मतलब क्या हो गया, चंद्रमा, याद रखिएगा। तो सेम को चंद्रमा से एकदम दिमाग में बैठा लीजिए और आज के बाद चंद्र ग्रहण से डाउट क्लियर कर लीजिएगा आप लोग, समझ गए। तो ऐसने ऐसने हम लेकर के आएंगे एक हजार ट्रिक। यदि आपको लग रहा है कि ट्रिक हमारा कामयाब है तो आप यहाँ पर मोबाइल नंबर दिया हुआ है, वहाँ से आप सारे ट्रिक परचेज कर सकते हैं और संपूर्ण आकलन परीक्षा की तैयारी के लिए पाँच सौ एक रुपये दे करके आप जुड़ सकते हैं, जिसमें ट्रिक के साथ साथ यहाँ पर एनसीईआरटी का पूरा नोट्स और पीडीएफ आपको वो भी ट्रिके के साथ बताया गया है। तो जल्दी करेंगे और जरूर जुड़ जाएंगे, परीक्षा बहुत ही नज़दीक है, नहीं तो पछतावा जिंदगी भर के लिए आपको रहेगी, ठीक है। तो चलिए आते हैं यहाँ पर, देखिए आते हैं यहाँ पर, हमने ट्रिक बना के भी लाया है आपके लिए, देखिए यहाँ पर, ठीक है। सेम को हमने लिख लिया है एस ई एम, सेम, और चोब मतलब चाभ मतलब चंद्र ग्रहण, ठीक है। अगर ये याद नहीं रहता है तो आपको हमने डिजाइन भी बता दिया है सेम का। देखिए ये डिजाइन आपका सेम का है, तो ये अर्धचंद्र के आकार का होता है, मतलब चंद्रमा, सेम मने चंद्रमा, तो दिमाग बिठा लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर एस का मतलब क्या है इसको जानिए आप लोग। एस का मतलब है देखिए सन, एस के मतलब क्या है सन, अर्थ के मतलब ई के मतलब क्या है अर्थ, और एम के मतलब क्या है मून, ठीक है। तो सन के मतलब हो गया, देखिए यहाँ पर फिर नीचे लिखियो दिए हैं हिंदी हो, एकदम दिमाग बैठा लीजिए, पूरा आपको हम देने जा रहे हैं और आपको परीक्षा में एक सौ एक प्रतिशत सफलता यहाँ से मिलने वाला है। सूरज, अर्थ के मतलब क्या होता है? पृथ्वी। और मून के मतलब क्या होता है? चंद्रमा। देखिए, ठीक है, इस तरह से लिख लिए। अब यहीं से सब कंक्लूजन आप निकालिएगा। देखिए ऑप्शन क्या क्या हो सकता है, एकदम अच्छा से देखिएगा। पहला ऑप्शन देखिए, बीच से स्टार्ट कीजिए। पहला, तो पहला क्या होगा? पहला होगा कि जब पृथ्वी, पहला क्या होगा, जब पृथ्वी किसके बीच, सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है, तो ये भी सही है। अभी पृथ्वी किसके बीच में है? तो सूर्य और चंद्रमा के बीच में ये है कि नहीं, ये बताइए, ये किसके बीच में है? तो सूर्य और चंद्रमा के बीच में है कि नहीं है, है ना। तो पहला अगर ये भी ऑप्शन दिया है कि जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तो वो बिल्कुल सही है, वो भी आपका आंसर सही है। ठीक है, रटिए नहीं समझिए, नहीं तो रटते रटते तो अभी तक मुकाम नहीं मिल रहा है भैया, अब न समझिएगा तो कहीं ना पास कर पाइएगा, समझ गए। अब देखिए दूसर का क्या कह सकता है, देखिए दूसर का कह सकता है कि जब पृथ्वी, अब पृथ्वी तो अभी हम किधर से स्टार्ट किए थे, एस की तरह से, जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है, तो हम यहो तो कह सकते हैं कि जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच आ जाती है, कह सकते हैं कि नहीं कह सकते? कह सकते हैं। तो ये भी ऑप्शन सही होगा कि जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच आ जाती है, यहां तक तो हम लोग कह सकते हैं। चलिए बीच वाला से दो गो ऑप्शन निकला। अब देखिएगा यहां पर फिर से देखिए अगला क्या हम कह सकते हैं इसको। अगला आप कह सकते हैं, देखिए अगला यहाँ पर इधर से स्टार्ट कीजिएगा, तो सूर्य और चंद्रमा क्या हो रहा है, सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है, नहीं है, सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है, तो ये भी यहाँ पर स्टेटमेंट सही है कि नहीं है? आप देखिए आपके सामने हम यहाँ पर बार बार उसको दिखा रहे हैं। अभी हम थर्ड ऑप्शन जो बोलेंगे वो आपका हो जाएगा कि सूर्य जो है, सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है। बीच में है कि नहीं पृथ्वी, है ना। तो जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आती है तो भी क्या होगा आपका बताइए, चंद्र ग्रहण होगा, होगा ना। इस सेम से ही तो आप बना रहे हैं ना, ये जो ऑप्शन निकाल रहे हैं आप किससे निकाल रहे हैं, सेम से ही तो निकाल रहे हैं ना। अगला कोई व्यक्ति आएगा तो नहीं है, ये भी तो वो बोल सकता है ना। क्या बोल सकता है बताइए? आपने इधर से बोला था सूर्य की तरफ से कि सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आती है, आपने ये बोला था, लेकिन अगला पर्सन यदि आएगा तो वो ये भी तो बोल सकता है ना। क्या बोल सकता है बताइए आप? तो वो यह बात को बोल सकता है कि चंद्रमा, वो इधर से बोलेगा कि चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आ जाती है, तो उसने क्या गलत बोला, चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी है कि नहीं है, है ना। तो ये चारों ऑप्शन को आप घुमा फिरा के देख लीजिएगा, इस चारों ऑप्शन पांचों में से जो अगर उसमें रहेगा वो बिल्कुल सही होगा। ठीक है, तो अब ऑप्शन देखने के लिए आपको कोई दिक्कत नहीं है। एक बार मैं फिर इसको बता देता हूं, आपको रिवीजन करा देता हूं। आप देख लीजिएगा कि अगर चंद्रमा से कुछ भी आया तो आप अगर अबर बार से पहला ऑप्शन हमने यहाँ से लिया था, कहाँ से लिया था आप देख लिए होंगे, और नहीं देखे तो एक बार फिर देख लीजिए। पहला ऑप्शन यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक है। क्या स्टार्ट होगा? पहला ऑप्शन स्टार्ट होगा, पहला आप बोल सकते हैं कि पृथ्वी जो है, ये पृथ्वी जो है सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाता है, पहला ऑप्शन, ठीक है। चलिए फिर क्या बोल सकते हैं, सो देख लीजिए इसी को, ठीक है। इसी को हम दूसरा ऑप्शन के रूप में यहाँ पर बोल सकते हैं। इसी को क्या बोल सकते हैं, दूसरा हम क्या बोल सकते हैं, दूसरा बोल सकते हैं जब पृथ्वी, देखिए दूसरा, जब पृथ्वी, अभी हमने इधर से बोला था, अब इधर से भी तो बोल सकते हैं ना, जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच में आ जाती है। दो गो ऑप्शन हो गया यहाँ पर, दो ऑप्शन हो गए। अब तीसरा आप क्या बोल सकते हैं, देखिए तीसरा, तो तीसरा आप इसमें देख के बोल सकते हैं कि सूर्य, देखिए सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है। ये भी सही है कि सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी है, बस यहीं से देखते चलिएगा जो ऑप्शन होगा बस सजा के, ठीक है। तो तीसरा ऑप्शन हो ये हो गया। चौथा, कोई व्यक्ति आया उसने ये भी तो बात बोल सकता है ना, चौथा में ये भी तो बात बोला जा सकता है ना, क्या बोला जा सकता है बताइए। अब बोला जा सकता है कि चंद्रमा, चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आ जाती है, तो ये भी सही है। यानी चार ऑप्शन में से कोई ऑप्शन होगा, आप बिल्कुल सही करके आइएगा मेरे प्यारे शिक्षक बंधु। और इसी प्रकार का सारा ट्रिक्स के साथ आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ढेरों सारे ट्रिक्स मिलेंगे, जिससे आप सिर्फ यहाँ आकलन परीक्षा नहीं, आप जेएसएससी, आप यहाँ पर और सारे जितने भी एग्जाम आएंगे सब में इस चैनल के साथ जुड़ करके आप तैयारी कर सकते हैं और अपने अपने यहाँ पर बच्चे लोगों को भी जोड़ सकते हैं। इसलिए यह चैनल आपके लिए बेस्ट है। आज से मैंने शुरुआत कर दी है, आपको इसी तरह से सारे क्वेश्चंस को हम लेकर के आते रहेंगे। और आकलन परीक्षा को धुआं धुआं आग लगाना है तो अभी के अभी संपूर्ण तैयारी के लिए 501 रुपया देकर के जुड़ जाइए, नहीं तो लाइफ टाइम पछतावा होगा मेरे प्यारे शिक्षक बंधु। इसलिए आप सभी के सभी जुड़ जाइएगा। तो आइए देखते हैं ऑप्शन। देखिए यहाँ पहला ऑप्शन था, अब आपको याद आ गया होगा ऑप्शन। देखिए पहला था जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है, क्या दिक्कत है? देखिए जब पृथ्वी, ये पृथ्वी अर्थ पृथ्वी किसके बीच, सूर्य और चंद्रमा के बीच है कि नहीं, ये ऑप्शन सही है। चलिए अगला देख लेते हैं। अगला है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है, सेम लिखिए, एकदम डायरेक्ट सेम लिखिए और कुछ ऑप्शन मत ढूंढिए। क्या कर रहा है, जब सूर्य और चंद्रमा, सूर्य और चंद्रमा, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है, क्या सही है कि नहीं है? सही है, ये भी ऑप्शन सही है। जहां भी मिले सेम लिखिए और ऑप्शन को देखिए कि क्या कह रहा है। जब चंद्रमा और सूर्य के बीच पृथ्वी आ जाती है, हमें नहीं पता भैया, मैं सेम लिख लूंगा, ठीक है। क्या कर रहा है, जब चंद्रमा, तो चंद्रमा और सूर्य, तो सूर्य के बीच पृथ्वी आ जाती है, के बीच पृथ्वी आ जाती है। सही बोल रहा है कि नहीं बोल रहा है? एकदम सही बोल रहा है ना, यानी इसका राइट आंसर होगा मेरे प्यारे शिक्षक बंधु उपयुक्त सभी। तो आप इस तरह से सारे नोट्स को ट्रिकी आप देख सकते हैं। आज से आपकी ट्रिकी स्टार्ट कर दी गई है, तो आप सभी को जरूर ऐसे नोट्स को देखेंगे, शेयर करेंगे, दोस्तों को जोड़ेंगे और सभी को पास करने के लिए अपने कदम जरूर आगे बढ़ाएंगे और सारे नोट्स और पीडीएफ यहाँ पर परचेज कर लेंगे। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।